Om Shanti. Heavenly God father, नई दुनिया की स्थापना अर्थ हम बच्चों को हर रोज़ नई नई ज्ञान की गुह्य बातें सुनाते हैं। माया से स्वयं को कैसे सेफ रखना है वो विधि भी बताते और नई दुनिया में जाकर राज्य भाग्य लेना है उसके लिए ज्ञान योग पर अटेंशन रखने की शिक्षा भी देते। तो आइए रिवाइज करते हैं आज के 2 अक्टूबर 2023 के महावाक्यों को। संगम पर हमें नया क्या-क्या मिलता है? नई मत, नई बातें, नई दुनिया स्थापन करने वाला बाप। ऊंच तकदीर का आधार क्या है? सर्विस। क्या करने से ऊंच तकदीर नहीं बनेगी? सिर्फ खाने, सोने और सर्विस न करने से। हम ब्राह्मणों को क्या करना है? पढ़ना, पढ़ाना, सच्ची गीता सुनाना। बाप हमसे क्या पूछते हैं? तुम स्वर्ग में चलेंगे, वापस मुक्ति धाम चलेंगे, वैकुंठ की महारानी बनेंगे, तुम वापस कैसे चल सकते हो? स्वर्ग का मालिक बनने के लिए क्या करना पड़ेगा? पवित्र बनना पड़ेगा। झोली किनकी भरेगी? जो लायक होंगे, जो बाप को याद करेंगे। वापस जाने के लिए क्या पुरुषार्थ करना है? बाप को याद करो, देह के सब धर्म छोड़ो, अपने को देही समझो, स्वीट होम को याद करो, शास्त्र आदि जो पढ़े हैं वो सब छोड़ो। सतयुग के महल बनाने के ख्यालात किसके चलते हैं? जो अच्छी रीति पढ़कर पढ़ाते हैं। बुद्धि में कौन से ख्यालात चलने चाहिए? हम कितने नंबर से पास होंगे? कौन से दो अक्षर याद रखने हैं? अलफ अल्लाह, बे बादशाही। बाबा को किस बात का वंडर लगता है? बच्चे अलफ को याद नहीं करते, भूल जाते हैं। सभी बच्चों प्रति बाप दादा की श्रेष्ठ मत कौन सी है? बच्चे सदा शुद्ध फीलिंग में रहो। किस फीलिंग में रहने से फीलिंग का फ्लू नहीं आ सकता? मैं देव आत्मा हूँ, मैं महान आत्मा हूँ, मैं सर्वश्रेष्ठ आत्मा हूँ, मैं कोटों में कोई आत्मा हूँ, मैं विशेष पाठधारी आत्मा हूँ। शुद्ध फीलिंग में रहने से क्या फ़ायदे होते? मेहनत से बच जाते, वरदानों में पलने का अनुभव करते, सेवा में सफलता पाने का अनुभव करते। ब्राह्मण जीवन का श्रेष्ठ लक्ष्य कौन सा है? संगमयुगी मर्यादा पुरुषोत्तम बनना।
किस पुरुषार्थ से क्या प्राप्ति होती? अच्छी रीति पढ़ने से ऊंच पद पाते, यज्ञ में रहकर कुछ नहीं देते परंतु सर्विस करते तो ऊंच पद पाते। बाप जो शिक्षा देते हैं वह एक दो को देने से स्वर्ग के मालिक बनते। खाते पीते ख़त्म करते, सर्विस नहीं करते तो थर्ड क्लास दास दासी बनते। देह के धर्म छोड़ देही बनने और अलफ को याद करने से बादशाही मिलती। यहाँ रहते भी न पढ़ने तथा औरों को आप समान न बनाने से दास दासी बनते। ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। सदा हमें इस बात को स्मृति में रखना है कि हम ब्राह्मण आत्माओं का श्रेष्ठ लक्ष्य है संगमयुगी मर्यादा पुरुषोत्तम बनना। जब हम इस स्मृति में रहेंगे तो सहज ही अपने ज्ञान योग को तीव्र गति से आगे बढ़ा सकेंगे और हर प्रकार की फीलिंग से सदा मुक्त रहेंगे। ओम शांति।